Hello everyone, welcome back to your own channel at Saral Psychology. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेरियस वैकेंसीज़ के बारे में, जहां पर counselor की दो वैकेंसीज़ हैं, प्रोजेक्ट असिस्टेंट की एक वैकेंसी है, टेक्निकल असिस्टेंट की एक वैकेंसी है और सीनियर रेजिडेंट की एक वैकेंसी है। सारी जो वैकेंसीज़ हैं वो प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड हैं और यहाँ पर आपको ये जो प्रोजेक्ट है वो किसके अंडर में, मीन जो वैकेंसीज़ हैं वो एक प्रोजेक्ट के अंडर में है, जो कि है establishment of paediatric and adolescent resource centre for HIV in Andhra Pradesh. ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेक्निकल असिस्टेंट की जो वैकेंसी है वहाँ पर अगर आपने टेन प्लस टू किया है, साथ में आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और नाइन मंथ्स का आपका जो है ड्यूरेशन रहेगा। ठीक है, और आपकी जो Salary है वो सत्तर हज़ार है और इसका Age Limit फोर्टी है, मीन्स फोर्टी से कम की एज के अगर आप हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन में टेन प्लस टू के साथ एक्सपीरियंस नहीं है तो आपके पास मास्टर्स है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर डिजायरेबल्स में आपको फ्लुएंसी होनी चाहिए इन तेलुगु लैंग्वेज और English language. One thing I want to add here is कि अगर आपके पास टेन प्लस टू के साथ एक्सपीरियंस नहीं है या फिर एक साल का एक्सपीरियंस है या कम एक्सपीरियंस है, तो अगर आपने BSc means bachelor of science से कोई डिग्री की हुई है, मींस बीएससी में कोई डिग्री की हुई है और वो डिग्री दो या तीन साल से है, ठीक है, दो या तीन साल की है, तो आपको यहाँ पर जो है वो एक्सपीरियंस में ही वो काउंट होगा आपका। ठीक है, तो ये एक एडिशनल चीज़ है। ठीक है, यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है वो सीनियर रेजिडेंट की है। यहाँ पर एमडी रिक्वायर्ड है। ठीक है, एमडी मैं बता दूं कि पहले आपको एमबीबीएस करना होता है, उसके बाद आपको एमडी करना होता है दो साल का, और इसके साथ में यहाँ पे तीन साल का एक्सपीरियंस भी मांगा हुआ है। नाइन मंथ्स का ड्यूरेशन है और Salary आपकी वन लाख है और Age Limit थर्टी फाइव है। ठीक है, यहाँ पर फिर नेक्स्ट हमारी counselor की वैकेंसी है। यहाँ पर अगर आपके पास टेन प्लस टू के साथ पाँच साल का एक्सपीरियंस है और ये चीज़ सिमिलरली उसमें भी काउंट होगी। ठीक है, Duration for the post is nine month and salary is twenty thousand and age limit is twenty eight. Educational qualifications में अगर आपके पास टेन प्लस टू पर एक्सपीरियंस नहीं है तो आपके पास मास्टर्स है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। uh, साथ में डिजायरेबल्स में आपको नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, डाइटिक की, सोशल वर्क की, एचआईवी uh, के बारे में आपको पता होना चाहिए, मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ के बारे में आपको पता होना चाहिए, तो इन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, मीन्स टॉपिक्स के बारे में आपको पता होना चाहिए और आपको तेलुगु या इंग्लिश आनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है प्रोजेक्ट असिस्टेंट की है। यहाँ पर आपको टेन प्लस टू सेम सिमिलर चाहिए, ठीक है, एक्सपीरियंस चाहिए और साथ में अगर ये नहीं है तो मास्टर्स डिग्री हो तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नाइन मंथ्स का ड्यूरेशन है, ट्वेंटी थाउजेंड Salary है और Age Limit ट्वेंटी एट है। ठीक है, ये सारी वैकेंसीज हैं। ये मैंने आपको बीएससी वाला बता दिया। अगर आपके पास टेन प्लस टू है, साथ में आप, अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन बीएससी आप कर रखे हो या फिर आपके पास बीएससी कर रहे हो जो कि दो या तीन साल का जो है आपके पास डिग्री है, तो आपका वो एक्सपीरियंस में ही काउंट होगा। ठीक है, फील्ड ट्रैवल भी आपको करना होगा इन आंध्र प्रदेश। ठीक है, और Age Limit जो है वो इंटरव्यू के डेट तक में जो है वो काउंट किया जाएगा। तो क्वालिफिकेशंस वगैरह अगर आप फुलफिल करते हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। ठीक है।
साथ में यहाँ पे प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जो है ये वैकेंसी है। रिटन टेस्ट आपका होगा अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो है वो बढ़ जाते हैं। कोई टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा इंटरव्यू के लिए, अलाउंसेस, फैसिलिटीज़, अदर जो फैसिलिटीज़ है वो नहीं दी जाएंगी। कंसोलिडेटेड आपकी सैलरी ये बताई गई है, ठीक है। जो भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई करने के लिए इंटरेस्टेड है उनको सीवी सेंड करना है थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 5 बजे से पहले पहले इस पर्टिकुलर ईमेल एड्रेस पे जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, ठीक है, AIIMS और मंगल गिरी एजुकेशन, ठीक है, mangalagiri एजुकेशन डॉट इन पर, ठीक है। यहाँ पर जो इंटरव्यू का डेट है वो आप जैसे देख सकते हैं स्क्रीन पर। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए 8 बजे सुबह रजिस्ट्रेशन होगा आपका और 1 अप्रैल 2022 को 9 से 10 बजे के बीच में आपका वेरिफिकेशंस वगैरह होंगे और इंटरव्यू आपका जो कंडक्ट होगा वो 10 से 1 होगा, ठीक है। आप इस तरीके से पूरा देख सकते हैं, सिमिलर ही है सबका, ठीक है। और इंटरव्यू जो है इसकी डेट जो है वो चेंज भी हो सकती है, तो आप साइट पर जाकर विजिट करते रहिएगा, ठीक है। और मैं भी आपको इन्फॉर्म कर दूंगी अगर ऐसा कुछ होता है तो, ठीक है। और 11 बजे के बाद जो है वो रजिस्ट्रेशन का जो है अलाउड नहीं है, तो आप टाइमिंग्स पर ही जाइएगा, वेरिफिकेशंस अपना प्रॉपर कंप्लीट करिएगा, ठीक है। इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे आप रेगुलरली अपडेट्स को चेक कर सकते हैं और जो भी कैंडिडेट जो हैं इंटरेस्टेड हैं वो अपना सीवी सेंड कर सकते हैं, ठीक है। जिस भी पोस्ट के लिए आप जो है ईमेल करेंगे, उनको सीवी सेंड करेंगे, उसी के लिए आपको वेरिफिकेशन कराना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और walk in interview भी उसी का ही देना है आपको, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स जो आपको रिक्वायर्ड होंगे वो फॉलोइंग ये डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे कि आपका 10+2 और मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट्स वगैरह जो भी आपका प्रूफ है, लाइक एज प्रूफ है, वो आपका 10+2 के अकॉर्डिंग होना चाहिए और स्पेसिफिक जो भी आपका जिसमें डेट ऑफ बर्थ लिखा हो वो, ठीक है, जो कि मान्य हो वो सर्टिफिकेट, आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस वगैरह एक्सपीरियंस ले रखा है तो उसका certificate, 2 passport size photograph, 1 valid Aadhaar card या PAN card, passport, voter ID, कोई भी एक अपडेटेड सीवी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। आप जो ईमेल करेंगे, ठीक है, सीवी भी आपके पास होना चाहिए और सारे डॉक्यूमेंट्स भी आपके पास होने चाहिए। इस पर्टिकुलर ईमेल एड्रेस पे आप सारी अपडेट्स को देख सकते हैं, ठीक है। दैट्स इट। और फॉर्म को जल्दी से जल्दी फिल कर लीजिएगा, थर्टी फर्स्ट जो है परसों है, ठीक है। तो सीवी ही आपको ईमेल करना है एंड इसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी की बात करेंगे, सो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। That's it, thank you so much. Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बाय।